Hello friends, welcome to my YouTube channel Bella fashion world, treandy fashion की लेटेस्ट अपडेट। अगर आपको कोई भी साड़ी अच्छी लगती है, परचेस करना चाहते हैं तो दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर आप मैसेज कीजिए साड़ी के पिक के साथ। आज मैं आपके लिए कोई भी नया कलेक्शन नहीं लेके आई हूँ, बल्कि आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ saree styling के अलग-अलग तरीके। आप कैसे आपकी नॉर्मल साड़ी जो है वो traditional वे से हटके कुछ अलग टाइप में कैसे पहन सकते हैं, क्योंकि बहुत सारी जो लेडीज़ है उनको साड़ी पहनना अच्छा लगता है। जैसे मम्मी के घर पे चले गए, मम्मी की साड़ी अच्छी लगी बट blouse रेडी नहीं है, या फिर हमने कुछ साड़ी खरीदी की उसका blouse बनने के लिए बहुत सारा टाइम है, या फिर हम जा नहीं सकते blouse बनाने के लिए। सासू माँ की साड़ी अच्छी लग गई, पहनना है, बट वहाँ पे भी हमारे पास मैचिंग blouse पीस blouse नहीं है। तो वैसे उस सिचुएशन में या फिर आपको पहनना है साड़ी बट वो treandy तरीके से आप पहनना चाहते हैं साड़ी के साड़ी को, तो आप कैसे पहनेंगे, तो उसी के रिलेटेड मैं आज आपके लिए लेके आई हूँ saree styling के डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स, कैसे आप साड़ी को अलग-अलग अंदाज में पहन सकते हैं। वो आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि आप टी शर्ट्स के साथ साड़ी कैसे पेयर कर सकते हैं, या फिर हमारा जीन्स के साथ जो टॉप्स हम पहनते हैं उसके साथ साड़ी कैसे कैरी कर सकते हैं, या फिर कुर्तीज़ है, कुर्तीज़ के साथ हम साड़ी कैसे पेयरअप कर सकते हैं। ये जो treandy तरीके हैं आजकल साड़ी जो है वो बहुत ट्रेंड में है एंड आप उसको ऑफिस में पहन सकते हैं, या फिर आपको फेयरवेल पार्टीज़ में पहनना है, टमी ज़्यादा है तो आपको टमी शो ना हो ऐसे साड़ी पहनना है, तो आप ज़रूर से ये जो टाइप्स है जो वे मैं आपको बताने जा रही हूँ वो ज़रूर ट्राई कीजिए। बहुत सारी जो कॉलेज गोइंग लड़कियाँ होती है या फिर ऑफिस है, बट किसी किसी को वो कंफर्टेबल नहीं है, पीठ दिखती है, पेट दिख रहा है, तो अगर आप उसी सिचुएशन में, जैसे मुझे भी नहीं अच्छा लगता पीठ दिख रही है, पेट दिख रहा है, तो वो लोग तो ज़रूर ये साड़ीज़ जो है वो टॉप्स के साथ, टी शर्ट्स के साथ पहनिए। आप पूरा दिन भी साड़ी आराम से कैरी कर सकते हैं, मेरी गारंटी है, क्योंकि हम इतना कंफर्टेबल रहते हैं एंड साड़ी जो है वो बहुत ही अच्छा लुक देती है, बहुत सुंदर ये कॉस्ट्यूम रहता है। जब भी हम लोग पहनते हैं वो ग्रेसफुलनेस हमारे पास आ जाती है, बहुत अच्छा लुक देती है। तो आप ये साड़ीज़ के जो वेज मैं बताने वाली हूँ, जो मैंने ट्राई किया है, आप भी ट्राई कीजिए, या फिर आपको कौन सा लुक इसमें से बहुत ज़्यादा अच्छा लगा वो भी आप कमेंट करके बता दीजिए। नेक्स्ट सीरीज़ में मैं आपके लिए लेके आने वाली हूँ ऑर्गेन्जा साड़ी आप treandy वे में कैसे पहन सकते हैं, या फिर ऑर्गेन्जा साड़ी को आप कैसे treandy वे में पहन सकते हैं अलग-अलग टाइप्स में तो वो मैं नेक्स्ट सीरीज़ में आपके लिए लेके आऊँगी। बट आज के इसमें कमेंट ज़रूर कर दीजिए, ये मेरा पहला ट्राई है आपके लिए। मैं खुद बहुत सारे एक्सपेरिमेंट करती हूँ, करती रहती हूँ, मुझे अच्छा लगता है। और अगर आपको भी अच्छा लगे तो आप ज़रूर से लाइक कर देना और कमेंट ज़रूर कर दीजिए आपको कौन सा लुक अच्छा लगा या फिर मेरा ट्राई कैसे लगा, ये सारी। ठीक है? तो चलिए मैं आपको लुक्स के बारे में बताती हूँ नेक्स्ट में।
हेलो फ्रेंड्स, ये मेरा पहला लुक है जिसमें मैंने ब्लू कलर का टॉप यूज़ किया है। साड़ी के साथ पेयर करने के लिए प्लीट्स डाले हुए हैं। साड़ी को आप देखेंगे नेट की उसकी स्लीव्स हैं, फुल स्लीव्स हैं एंड पप टाइप उसका स्लीव्स है। ओनली इयरिंग्स ये सा, इसके साथ पहना है मैंने और ये भी बहुत ही सुंदर लुक देता है। देखिए कहाँ पे भी ये blouse जो है अलग है, ऐसे लुक नहीं देता है। काफ़ी कंफर्टेबल है ये जो लुक है वो भी अच्छा रहता है। प्लीट्स आप डाल सकते हैं। साथ ही साथ अगर आपको साड़ी का जो पल्लू है वो ओपन रखना है तो भी आप रख सकते हैं। मैंने इसके साथ सिल, सिल्वर ज्वेलरी पेयरअप किया हुआ है, आप देखेंगे सेम इयरिंग्स, बट इस बार अभी मैंने नेकलेस भी ऐड किया है। काफ़ी कूल लुक देता है। देखिए कहाँ पे भी ऐसे नहीं लगता कि आपने blouse जो है या फिर टी शर्ट जो है वो पहना हुआ है। इस टाइप में का पल्लू जो है वो मुझे बहुत अच्छा लगता है, काफ़ी प्रोफेशनल लुक देता है एंड साड़ी भी आप आराम से कैरी कर सकते हैं। लुक तो बहुत ही अच्छा आता है। ये ये मेरा फेवरेट लुक है। देखिए मैंने टी शर्ट के साथ ये साड़ी को पेयरअप किया है। आ, ये जो टी शर्ट है वो मैच हो रहा है साड़ी के शबोरी जो बांधनी किया है उसके साथ। एंड साथ ही साथ मैंने एक स्टेटमेंट ईयरिंग भी पहना, स्टेटमेंट रिंग भी पहना हुआ है। नेकलेस इस बार मैंने स्किप किया है। आप देखेंगे आप पहनना चाहते हैं नेकलेस तो भी आप पहन सकते हैं। ये जो साड़ीज़ है इसके साथ सिल्वर ज्वेलरी बहुत ही अच्छे से पेयरअप होती है, तो आप सिल्वर ज्वेलरी पेयर कर सकते हैं। देखिए कहाँ पे भी आपका जो पेट है या फिर पीठ है कहाँ पे भी नहीं दिखेगी एंड बहुत ही कंफर्टेबल है, आप पूरा दिन इसको कैरी कर सकते हैं। लुक देखिए बहुत ही प्यारा आता है साड़ी का एंड कैरी करने में भी आसानी से कैरी हो सकती है। नेक्स्ट जो लुक है आप देखेंगे उसमें मैंने साड़ी को पेयर किया गया किया हुआ है Kurti के साथ। ये वाइट कलर का Kurti है एंड इसके स्लीव्स मुझे बहुत अच्छे लगते हैं। स्लीव्स में जो पैटर्न बना हुआ है उससे लुक जो है वो बहुत ही प्यारा आता है। ये देखिए ये वाला एंड सेम इयरिंग्स है इस बार भी। ऑफिशियल लुक बहुत ही अच्छा देता है ये जो एंड इयरिंग सेम ही पहने हैं मैंने इसमें।
जो पल्लू है उसको आप पीछे का जो कट है उसके नीचे से ऊपर लेके फिर उसको पिन अप कीजिए। एंड हो गया ये लुक। काफ़ी कूल है, आजकल ये भी ट्रेंड में है कुर्ती के साथ साड़ी वाला लुक। एंड नेक्स्ट ये लुक है, सेम कुर्ती है। कुर्ती को मैंने फोल्ड कर लिया है, अंदर डाल दिया है, तो ये शर्ट जैसा लुक देती है। एंड इस बार मैंने इयरिंग्स थोड़े हेवी पहने हैं क्योंकि मुझे ज्वेलरी नहीं डालना था।